आकास can do a piece of work in 74 days. बीशाल can do this work in 37 days. आकास started the work alone. After how many days should बीशाल join him so that the total work is finished in 40 days. दोनों का total time दिया है. तो आकास है और एक बीशाल है. आकास को कितना लग रहा है? 74 days. 74 days. बीशाल को कितना लग रहा है? 37 days. दोनों का LCM करेंगे. 74 आ जाएगा. Efficiency की बात करेंगे. तो इसका 1, 2. ओके? तो आकास अके ले काम करते हैं. हम लोग को पता नहीं कितना में काम करते हैं. तो लेट मान ले दे आकास X दिन में काम करते हैं. तो आकास को हो जाएगा. X into 1 Efficiency. प्लस अब दोनों का Efficiency. 2 plus 1 यानि कि 3. ओके? 3. अब X काम तो हो गया. उन्हें करना है 40 दिन में. उन्हें करना है 40 दिन में. में माइनस जो X काम हो गया हूँ. इक्वल टू मेरा टोटल काम कितना है? 74. इसको करेंगे. X plus. अब 3 फो जो 12. 120 माइनस 3 X. इक्वल्स टू 74. अब यहां यहां से 3 X को दर भेज दे थे. प्लस का 3 X और यह माइनस का X. यहां पे 120 माइनस 74 करेंगे. तो 46 इक्वल्स टू 2 X. 2 1 जटू 22 जफो 23 जटू 6 यहां यहां कि X इक्वल्स टू मेरा आगा है 23. अब्शन नम्बर C. थेंक्यू.